हाय फ्रेंड्स, ठाकुर इलेक्ट्रिकल के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में आपको Transformer के बारे में कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स जो Transformer से related है उसके बारे में आपको बताऊंगा। जैसे कि practical में अगर किसी ने अपने चार्ट शीट पर Transformer को बनाया होगा तो आपका जो इंस्ट्रक्टर होगा या फिर practical लेने वाला जो टीचर होगा वो आपसे Transformer के बारे में क्या पूछेगा, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो Transformer की डेफिनेशन पता होना चाहिए कि Transformer होता क्या है। Transformer एक स्थिर उपकरण होता है जो कि अल्टरनेटिंग करंट को, अल्टरनेटिंग वोल्टेज को जो है या फिर अल्टरनेटर अल्टरनेटिंग विद्युत ऊर्जा को जो है कम वोल्टेज को अधिक और अधिक वोल्टेज को कम करता है। यानी कि Transformer वोल्टेज को स्टेप अप और स्टेप डाउन करने का काम करता है, यानी कि एसी वोल्टेज को। डीसी वोल्टेज में Transformer वर्क नहीं करता है। एसी वोल्टेज को कम या ज़्यादा करने के लिए बिना फ्रीक्वेंसी पावर में चेंज हुए जो है ये वोल्टेज को कम और ज़्यादा करता है। और आपको पता होना चाहिए कि Transformer की कोर, इसमें एक कोर होती है इस तरह से सिंगल फेज Transformer में थ्री फेज, ये मैंने यहाँ पे एक थ्री फेज Transformer बनाया है। मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि इस तरह से इसमें क्या होती है, एक कोर होती है। ये सिंगल फेज Transformer की मैंने एक कोर दिखाई है जिसमें यहाँ पे प्राइमरी वाइंडिंग होगी और यहाँ पे सेकेंडरी वाइंडिंग होगी। तो ये जो कोर होती है ये काहे की बनी होती है, ये होती है जो हमारी क्या बोलते हैं सिलिकॉन स्टील, सिलिकॉन स्टील की लैमिनेटेड पत्तियों से बनी होती है कोर, जिसमें ये वाइंडिंग की है। थ्री फेस हो चाहे सिंगल फेस हो, कोर के ऊपर ही की जाती है। सिलिकॉन स्टील की लैमिनेटेड पत्तियों की बनाई होती है। ये प्रश्न पूछ सकते हैं आपका इंस्ट्रक्टर जो होगा कि जो Transformer में कोर है वो काहे की बनी होती है, तो सिलिकॉन स्टील की लैमिनेटेड पत्तियों की। तो वो सिलिकॉन स्टील की लैमिनेटेड पत्तियों की क्यों बनाई जाती है, ताकि हिस्टेरिसिस, हिस्टेरिसिस लॉस और एडी करंट लॉस को कम कर सके। तो एक क्वेश्चन होता है कि ये जो कोर होती है इसकी मोटाई कितनी होती है, तो वो होती है zero point three five to zero point five M M. ये जो है कोर की मोटाई होती है। और एक इसमें है कि जिस कोर पर वाइंडिंग की जाती है उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं limb, L I M B, limb. जिस कोर पर वाइंडिंग की जाती है उसको कहते हैं लिम्ब। फिर पूछ सकता है आपसे इंस्ट्रक्टर कि Transformer में वाइंडिंग कितने प्रकार की होती है। मुख्यतः दो प्रकार की वाइंडिंग होती है, एक होती है सिलेंड्रिकल वाइंडिंग, एक होती है सैंडविच वाइंडिंग। सिलेंड्रिकल वाइंडिंग कैसी होती है, वो पूरी जो ये हमारी कोर होती है, लिम्ब होती है, उसमें जो है ऊपर से नीचे तक सिलेंडर आकार में होती है, अंदर से एक वाइंडिंग फिर बाहर से दूसरी वाइंडिंग, इस तरह से की होती है। लेकिन जो सैंडविच टाइप की वाइंडिंग होती है उसमें पहले यहाँ पे नीचे प्राइमरी वाइंडिंग होगी, उसके ऊपर सेकेंडरी वाइंडिंग होगी, फिर प्राइमरी वाइंडिंग, फिर सेकेंडरी वाइंडिंग, इस तरह से जो है सैंडविच टाइप वाइंडिंग की जाती है।
तो इस प्रकार से पूछा जाता है कि Transformer कितने प्रकार के होते हैं। Transformer अगर बात करें कि कोर के आधार पर, तो कोर के आधार पर होते हैं shell type, core, shell type, core type, berry type. तो ये हो गए कोर के आधार पर। फिर होगा वोल्टेज के आधार पर, सिंगल फेज Transformer फेज के आधार पर, single phase transformer, three phase transformer, ये हो गया। फिर आपका ये जो था ये था फेज़ के आधार पर। वोल्टेज के आधार पर होता है step up transformer, step down transformer, एक होता है ऑटो Transformer, एक होता है इंस्ट्रूमेंट Transformer. इंस्ट्रूमेंट Transformer में क्या होता है, उसमें दो Transformer आते हैं, सीटी और पीटी। फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं कि Transformer का वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, Transformer किस वर्किंग प्रिंसिपल काम करता है, तो वो है Transformer जो है म्यूचुअल इंडक्शन पर वर्क करता है। जो हमारा सिंगल फेस Transformer हो चाहे थ्री फेस Transformer हो, वो म्यूचुअल इंडक्शन पर ही वर्क करता है। लेकिन एक Transformer है जो कि सेल्फ इंडक्शन पर वर्क करता है, वो है ऑटो Transformer. जो ऑटो Transformer Transformer होता है वो सेल्फ इंडक्शन पर वर्क करता है। आपसे पूछ सकता है कि कौन सा Transformer है जो कि सेल्फ इंडक्शन पर वर्क करता है, या फिर ऐसा पूछ सकते हैं कि सेल्फ इंडक्शन पर कौन सा Transformer वर्क करता है, तो वो है ऑटो Transformer. फिर एक होती है Transformer में कूलिंग। Transformer में कूलिंग एक होती है नेचुरल एयर कूलिंग, एक होती है फोर्स्ड एयर कूलिंग, एक होती है फिर ऑयल इमर्स्ड ऑयल कूलिंग, एक होती है फिर ऑयल इमर्स्ड वाटर कूलिंग। इस तरह से बहुत सी कूलिंग होती है, एक ऑयल ब्लास्ट कूलिंग होती है, बहुत सी कूलिंग होती है। इस तरह से आपसे पूछ सकते हैं, लेकिन ज़्यादा डीप से डीपली इसमें आपको नहीं पूछा जाता है, बस इस तरह से ऊपर ऊपर से ही इसके मेन टॉपिक्स को पूछा जाता है। ऑटो Transformer क्या होता है, उसमें एक ही वाइंडिंग होती है और जो कि half step up, half primary winding होगी, हाफ सेकेंडरी वाइंडिंग होगी, और वो सेल्फ इंडक्शन के सिद्धांत पर वर्क करता है। जिस साइड यानी कि मान लीजिए ये एक वाइंडिंग है, इसका ऊपर वाला हिस्सा यहाँ तक मान लीजिए ये यहाँ तक इसको ऊपर वाला जो है ये प्राइमरी है और यहाँ से नीचे वाला हिस्सा जो है सेकेंडरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्राइमरी में ज़्यादा टर्न है और सेकेंडरी में कम टर्न है, तो ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होगा, Transformer होगा। इस तरह से इसमें जो है इसको स्टेप अप और स्टेप डाउन Transformer माना जाता है। ये जो है ऑटो Transformer में होता है। तो एक होता है इंस्ट्रूमेंट Transformer जो होता है सीटी और पीटी, सीटी पीटी। तो इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन यही बनता है कि सीटी और पीटी का कार्य क्या होता है, सीटी का कार्य क्या होता है और पीटी का कार्य क्या होता है। तो सीटी का कार्य होता है हाई करंट नापना और सीटी करंट नापने के लिए यूज़ होता है और पीटी जो होता है हाई वोल्टेज को नापने के लिए यूज़ किया जाता है। तो यह सीटी और पीटी के कार्य है। ज़्यादातर क्वेश्चन जो है आपका इंस्ट्रक्टर जो practical लेने वाला होगा, टीचर होगा, वो आपके इस जो आपने डायग्राम बनाया होगा उसी से पूछेगा। जैसे इसमें से क्वेश्चन बनते हैं, जो ये होते हैं इनको क्या कहते हैं, ये बुशिंग्स, बुशिंग्स होती है, ये बुशिंग्स होती है और ये कूलिंग ट्यूब होती है। कूलिंग ट्यूब भी दो प्रकार की होती है, एक होती है राउंड टाइप जो इस तरह मैंने यहाँ पे बनाई है, एक होती है फिंस टाइप। फिंस टाइप जो ऐसे फ्लैट में होती है, ऐसे चपटे में जो कूलिंग ट्यूब होती है उनको फिंस टाइप कूलिंग ट्यूब कहते हैं। और यहाँ पे ये कोर होगी, ये रोलिंग व्हील हो गए जो कि Transformer को अरे परे हिलाने में मदद करते हैं। और इसमें क्या होगा, ये टेम्परेचर गेज है जो कि Transformer के टेम्परेचर को चेक करने के लिए यूज़ किया जाता है। और इसके अंदर यहाँ पे क्या होता है, ऑयल, जो कि मिनरल ऑयल होता है। और ये होता है एक्सपेंशन, एक्सपेंशन वेंट। इसका काम क्या होता है, अगर Transformer के अंदर जब कभी शॉर्ट सर्किट होता है या फिर ज़्यादा मात्रा में इसके अंदर गैस बनने लगती है तो उस गैस को मतलब जल्दी से बाहर निकालने के लिए ये एक्सपेंसिव वेंट होता है। ये जो इसके आगे लगा होता है ये एकदम से खुल जाता है और वो गैस यहाँ होके बाहर निकल जाती है। तो एक होता है यहाँ पे कंजर्वेटर। कंजर्वेटर का कार्य क्या होता है, जब Transformer में लोड लोडेड कंडीशन में होता है तो जब ऑयल गर्म होके ऊपर उठता है तो वो जो है यहाँ होके पाइप होके जो है कंजर्वेटर में स्टोर हो जाता है। और जब Transformer दोबारा से नॉर्मल कंडीशन में आ जाता है तो ऑयल वापस जो है Transformer टैंक में आ जाता है। तो एक यहाँ पे है, यहाँ पे ब्रीदर लगा होता है। ब्रीदर का कार्य क्या होता है, जैसे कि ब्रीदर ब्रीदिंग का काम करता है, यानी कि सांस लेने का काम करता है। तो इसके अंदर एक मटेरियल होता है जिसको कहते हैं सिलिका जेल, जो कि क्या करता है, नमी को सोखने का कार्य करता है। क्योंकि अगर हवा में नमी ऑयल में चली जाए तो ऑयल जो है ख़राब हो जाता है नमी के कारण। जो मिनरल ऑयल होता है ये ख़राब हो जाएगा नमी के कारण, इसीलिए इसमें सिलिका जेल यूज़ होता है। सिलिका जेल का प्रयोग जो है नमी को सोखने के लिए ही किया जाता है, जो कि ब्लू कलर का होता है। जिस जिस टाइम सिलिका जेल को यूज़ किया जाता है उस टाइम वो ब्लू कलर का होता है, लेकिन जैसे ही वो नमी सोख लेता है तो वो पिंक कलर का हो जाता है। तो ड्राई कंडीशन में कैसे होता है, ब्लू कलर का, और जो नमी सोखने के बाद पिंक। जैसे ही एक बार जो है हमारा सिलिका जेल पिंक कलर का हो गया तो उसके बाद वो और ज़्यादा नमी नहीं सोख सकता है, उसको फिर निकाल के चेंज किया जाता है या फिर सुखा के दोबारा यूज़ किया जा सकता है।
और यहाँ पे एक होता है ऑयल गेज, जो कि कंजर्वेटर के ऑयल को चेक करने के लिए लगाया जाता है। जैसे ही कंजर्वेटर में ऑयल का लेवल कम हो जाता है तो वो ये अलार्म से सचेत कर देता है कि कंजर्वेटर में ऑयल लेवल कम हो गया है। तो एक होता है यहाँ पे बकल्स रिले। बकल्स रिले का काम क्या होता है कि Transformer में जो है Transformer की सेफ्टी के लिए। बकल्स रिले में क्या होता है, बकल्स रिले में दो सर्किट लगे होते हैं, एक अलार्म सर्किट होता है, एक ट्रिप सर्किट होता है। ट्रिप सर्किट जो है सर्किट को ट्रिप कर देता है जब Transformer में कोई फॉल्ट पड़ता है, और जो अलार्म सर्किट होता है वो जब Transformer में कोई फॉल्ट पड़ता है बाई चांस तो वो अलार्म के अलार्म एक अलार्म टाइप साउंड देता है, जिससे कि पता चलता है कि Transformer में कुछ फॉल्ट पड़ गया है, तो उसको Transformer को बंद किया जाता है ताकि उसको मतलब उसमें हानि या क्षति होने से बचाया जा सके। तो फिर ये है थ्री फेज Transformer की वाइंडिंग, ये डेल्टा ये स्टार, यहाँ पे डेल्टा स्टार कनेक्शन किया है। डेल्टा स्टार कनेक्शन कहाँ पे होता है, जहाँ पे हमारे को वोल्टेज को स्टेप डाउन करना होता है, यानी कि यहाँ पे हमारे पास हाई वोल्टेज आएगी, थ्री फेज थ्री वायर, और यहाँ पे जो है एक न्यूट्रल भी निकलती है, यहाँ से जो स्टार पॉइंट होता है यहाँ से एक न्यूट्रल वायर भी निकलती है, तो वो स्टेप डाउन Transformer में की जाती है। डिस्ट्रीब्यूशन Transformer जहाँ भी होते हैं वहाँ पे जो है डेल्टा स्टार कनेक्टेड होते हैं। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको Transformer से related पूरी जानकारी दी है। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching my video.